योगी जी तो केवल जनता का पैसा कर, बर्बाद करने में लगे हैं, हवाई जहाज से दिन भर उड़ना है। चलिए, जितना दिन उड़ रहे हैं जमीन पर तो आना ही पड़ेगा। एक यूनिवर्सिटी का कुलपति विनय पाठक, जो सात यूनिवर्सिटी का कुलपति है, उसकी डिग्री फर्जी है, हाईकोर्ट ने भी कहा, और अब तक वो जेल की सलाखों में नहीं, अभी जांच पर जांच, जांच पर जांच बन रही है, इसलिए कि वो संघ का आदमी है। पैंतीस हजार करोड़ का अभी इन्वेस्टर समिट में एक समझौता हुआ, किससे हुआ? जो विश्वविद्यालय फर्जी है। देखिए, ये भारतीय जनता पार्टी है, आरक्षण को समाप्त करने की पूरी पुरजोर कोशिश, साजिश इस सरकार में चल रही है।
हमारे साथ हैं पूर्व प्रदेश अध्यक्ष ajay lallu जी। कैसे ajay lallu जी, बताइए कि ये जो भारत यात्रा हो रही है, कितना कांग्रेस को इससे लाभ मिलने वाला है?
देखिए, देश के बुनियादी सवालों को लेकर आज आदरणीय राहुल गांधी जी कन्याकुमारी से कश्मीर तक पदयात्रा कर रहे हैं। साढ़े अट्ठाईस सौ किलोमीटर से अधिक की यात्रा यह तय हो चुकी है और जिस तरह का भीड़, जोश, उत्साह, समर्थन, लोगों का अटूट प्यार मिल रहा है, बड़े पैमाने पर जन सैलाब के साथ लोग जुड़ते जा रहे हैं, यह इस बात का द्योतक है कि इस देश में एक नई क्रांति का जन्म आदरणीय राहुल गांधी जी के द्वारा bharat jodo yatra के माध्यम से करने का प्रयास किया जा रहा है।
जी बिल्कुल, अगर हम बात करें 2022 के विधानसभा चुनाव में, उसके पहले लल्लू जी जो हैं हमेशा टू व्हीलर गाड़ी पे कहीं भी गलियों में पहुंच जाते थे, लेकिन 2022 चुनाव के बाद उतना नहीं दिख रहे हैं, क्या हुआ है?
नहीं, हम तो लगे हैं, लगातार सवालों को लेकर लड़ रहे हैं, सड़क पर लड़ रहे हैं। आपने देखा होगा कि अभी पुलिस उत्पीड़न के खिलाफ हम लगभग 40 दिन तक धरने बैठे थे, गन्ना किसानों के सवाल को लेकर सड़कों पर संघर्ष कर रहे थे। तो हमारा संघर्ष जारी है और जनता के बुनियादी सवालों पर हम लड़ रहे हैं। और खासकर उत्तर प्रदेश की जो बात करेंगे, उत्तर प्रदेश आज ब्रांडिंग का प्रदेश बन के रह गया है। yogi adityanath ब्रांडिंग के नेता हैं। क्या हालचाल है आप देखिए उत्तर प्रदेश का। एक यूनिवर्सिटी का कुलपति विनय पाठक, जो सात यूनिवर्सिटी का कुलपति है, उसकी डिग्री फर्जी है, हाईकोर्ट ने भी कहा, और अब तक वो जेल की सलाखों में नहीं, अभी जांच पर जांच, जांच पर जांच बन रही है, इसलिए कि वो संघ का आदमी है। इसी उत्तर प्रदेश में आयुष घोटाला हुआ, क्या आयुष घोटाले पर कोई चर्चा है? नहीं है। इस उत्तर प्रदेश में पैंतीस हजार करोड़ का अभी इन्वेस्टर समिट में एक समझौता हुआ, किससे हुआ? जो विश्वविद्यालय फर्जी है। ये उत्तर प्रदेश की स्थिति है। अन्ना जानवरों से किसान परेशान है। गन्ना किसानों का हाल देखिए, सैकड़ों चीनी मिल अंतिम सांस ले रही है, भुगतान बिल्कुल न के बराबर है। इस इलाके के छपरौली के तमाम चीनी मिल जहां पर हमें वहां के किसानों का पैसा अब तक नहीं मिला है पिछले साल का। तो ये क्या संदेश है? ये उत्तर प्रदेश जहां उनहत्तर हजार शिक्षक अपने आरक्षण की मांग को लेकर आज चार साल से धरने पर बैठे हुए हैं, लेकिन आरक्षण तो छोड़िए, उनके साथ बातचीत करने को यह सरकार तैयार नहीं है।
आप आरक्षण की बात कर रहे हैं, अभी हाल ही में निकाय चुनाव में हाई कोर्ट के द्वारा रद्द कर दिया गया। क्या लगता है, क्या क्या सरकार से चूक हुई यहाँ पे, क्या तैयारी पूरी नहीं थी जो सरकार, जो कोर्ट ने इस तरीके का फैसला सुनाया?
देखिए, ये भारतीय जनता पार्टी है, आरक्षण को समाप्त करने की पूरी पुरजोर कोशिश, साजिश इस सरकार में चल रही है। ये निकाय चुनाव का आरक्षण बना के ले कौन गया था? सरकार ही तो ले गई थी आयोग के सामने, और उसी पर वो चुनाव कराना चाहती थी। हाई कोर्ट ने उसको पहले उनसे जवाब मांगा, जवाब तो दिया नहीं उन्होंने, फिर हाई कोर्ट ने उसको खारिज कर दिया। किसकी कमी थी? इस सरकार की कमी थी, yogi adityanath की कमी थी। और उनको यह भरोसा विश्वास है कि भाई सैया भाई कोतवाल तो डर का है का। तो ये आलम है इस उत्तर प्रदेश का। और मैं समझता हूं योगी जी तो केवल जनता का पैसा कर, बर्बाद करने में लगे हैं। हवाई जहाज से दिन भर उड़ना है, चलिए जितना दिन उड़ रहे हैं जमीन पर तो आना ही पड़ेगा।
अभी दो दिन yogi adityanath चार और पांच तारीख को मुंबई में है कार्यक्रम के सिलसिले में, जैसा कि सर बता रहे हैं। और अगर यहाँ पर बात की जाए पश्चिमी यूपी में दलितों की, मुस्लिमों की और जाटों की, कैसे कांग्रेस साधेगी उनको? आप तो प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं, क्या कुछ रणनीति रही?
देखिए, मैं समझता हूं कि कांग्रेस पार्टी जात की बात नहीं करती। पहला ऐसा नेता है जिनका नाम राहुल गांधी है, कन्याकुमारी से कश्मीर तक चले हैं। किस बात को लेकर? भारत को जोड़ने की बात को लेकर। लगातार ये सवाल उठ रहा है कि भारत टूटा कब था कि जोड़ने की बात की जा रही है। किसान परेशान है, बेरोजगार नौजवान परेशान है, गरीब परेशान है, दलित परेशान है, पिछड़ा परेशान है, आदिवासी परेशान है, निजीकरण के आग में पूरे देश को ढकेला जा रहा है। इन सारे मुद्दों को एक जगह जोड़कर उठाने की बात ही तो है। और एक ऐसा दौर जहां धर्म और जात की राजनीति है, ऐसे में एक व्यक्ति मुद्दों की बात कर रहा है, गरीबों की बात कर रहा है, आदिवासियों की बात कर रहा है, नौजवानों की बात कर रहा है, किसानों की बात कर रहा है, हक हकूक और अधिकार की बात कर रहा है, मुद्दों की बात कर रहा है। और मुद्दों को, को उठाने का नाम राहुल गांधी है। और मैं समझता हूं यह यात्रा राजनीति में एक क्रांति है और यह क्रांति निश्चित रूप में परिवर्तन के साथ आपको दिखाई देगी।
आप कह रहे हैं ये यात्रा क्रांति है। मैं 2022 के विधानसभा चुनाव की चर्चा करना चाहूँ, कहाँ कमी रह गई? इतना कम वोट परसेंटेज कैसे कांग्रेस का पहुंच गया?
देखिए, पूरा चुनाव पोलराइजेशन की चपेट में आया। आप याद करिए, सोनभद्र में आदिवासियों की लड़ाई कौन लड़ा, लखीमपुर में किसानों के की निर्मम हत्या हुई कौन लड़ाई लड़ा, सीएनआरसी के दौरान कौन लड़ाई लड़ा, तमाम गरीब लोगों की लड़ाई कौन लड़ा, बेरोजगारों की आवाज कौन उठाया, हर मुद्दे पर कांग्रेस या पुलिस कस्टडी में मौत हुई कौन लड़ा, आगरा की घटना आपको याद होगी, वाल्मीकि की पीट पीट कर मार डाला गया था। हर मुद्दे पर कांग्रेस मुखर रही, लेकिन हम मुद्दों की बात करते रहे, कोई जाति और धर्म की राजनीति को जोड़ता रहा, तो मैं समझता हूं वहां हमारा पराजय हुआ। लेकिन हम हारे नहीं हैं, थके नहीं हैं, गिरे नहीं हैं, हम चलने को तैयार हैं, लड़ रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं। समय आएगा और हमारे साथ भी जनता खड़ी होगी। हम तो जनता के, ए, के वसूलों को मानने वाले लोग हैं, जनता की अदालत में हैं, आज भी हम जनता के बीच में हैं, छोटी बड़ी समस्याओं को, मुद्दों को उठा रहे हैं, तमाम विषयों को मंचों के माध्यम से उठा रहे हैं, जहां पूरा देश आज कहीं ना कहीं उन तमाम विषयों से विमुख हो चुका है, उन विषयों को लेकर चल रहे हैं।
अच्छा, यहाँ पे बात होती है राहुल गांधी जी देश को जोड़ रहे हैं, विपक्ष कैसे जुड़ेगा उत्तर प्रदेश में?
देखिए, विपक्ष अभी डॉक्टर अयूब साहब आए हैं, एक किसान पार्टी के आए हैं, राष्ट्रीय जनता दल, राष्ट्रीय लोक दल का, का समर्थन प्राप्त हो गया है, ऐसे ही धीरे धीरे जुटेंगे।
24 की तैयारी पूरी है विपक्ष के साथ?
देखिए, हम, हम तो तैयारी रोज करने वाले लोग हैं। आपको दिख रहा है ना, सवाल होता था विपक्ष कहाँ है, विपक्ष सड़कों पर दिख रहा है ना, तो हम तो जनता की अदालत में हैं। एक किसान अपनी खेती करता है, फसल लगाता है, समय से पानी देता है, समय से खाद देता है, समय से हर कुछ देकर वो चाहता है कि उसका फसल लहराए और उसे काट कर वो अपने परिवार का जीवन और भरण पोषण करे। तो हम उस सिद्धांतों को मानने वाले लोग हैं, जनता के बीच में हैं, जनता के सवालों पर है, जनता के साथ खड़े हैं। बाकी प्रकृति है, ईश्वर है, भरोसा करिए जरूर न्याय होगा।
आखिरी सवाल कि जिस तरीके से भाजपा सांसद वरुण गांधी इस समय बहुत ज्यादा मुखर हैं और वो वही बात बोल रहे हैं जो राहुल गांधी कहते हैं कि भाई नफरत की राजनीति छोड़ो, एक साथ आओ, तो क्या आगे आने वाले समय में अगर वरुण गांधी भाजपा से नाता तोड़ते हैं तो कांग्रेस कोशिश करेगी कि वो उनके साथ जुड़ जाएं?
देखिए, ये केंद्रीय नेतृत्व का फैसला है, उसके लिए हमारे यहाँ बाकायदे सीडब्ल्यूसी बनी है, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं जी हैं, और वो सब लोग इस पर तय करेंगे कि उनको क्या करना है।
चलिए, ये थे हमारे साथ पूर्व प्रदेश अध्यक्ष ajay kumar lallu जी, जिन्होंने तमाम मुद्दों पर बताया कि आखिर 2022 में चूक कहाँ हुई और 2024 का लक्ष्य क्या है और तैयारियां जो अब रोडों पर कांग्रेस देख रही है इसका असर कब देखने को मिलेगा। अब ये देखने वाली बात है कि तमाम जो मुद्दे कांग्रेस अब लेकर चल रही है, क्या लोग उन चीजों को समझ पाते हैं, क्या कांग्रेस उन लोगों तक अपनी बात पहुंचा पाती है। कैमरामैन हमारे सिद्धार्थ के साथ मैं मोहित सिंह कुशवाहा, UP Tak.